यदि धातुओं की बात हो तो हमारे दिमाग में सबसे पहले सोना, चांदी, तांबा, लोहा आदि धातुओं के नाम आते हैं। आप जानते हैं ये सभी धातुएं डी ब्लॉक तत्व हैं, जिन्हें हम संक्रमण धातुएं भी कहते हैं। जब मानव सभ्यता की बात होती है तो हम देखें कि सोना, चांदी, तांबा तथा लोहा, इन धातुओं का मानव सभ्यता के विकास में बहुत बड़ा योगदान रहा है। आप जानते हैं तांबा पहली धातु थी जिसका उपयोग मनुष्य ने सबसे पहले किया। लगभग दस हजार वर्ष पूर्व वर्षों से इसके उपयोग के प्रमाण मिलते हैं। सोना, चांदी तथा तांबा, इन्हें सिक्का धातुएं भी कहा जाता है, क्योंकि पुराने समय में इन धातुओं के सिक्के बनाए जाते थे। इस तरह से हम देखें कि यदि बहुमूल्य धातुओं की बात हो, यानी कि सोना, चांदी या प्लैटिनम, जिनके गहने आभूषण भी बनाए जाते हैं, या फिर औद्योगिक रूप से महत्वपूर्ण धातुओं की बात हो, यानी कि iron, cobalt, nickel, tungsten, titanium, platinum आदि, ये सभी धातुएं डी ब्लॉक तत्व यानी कि संक्रमण धातुएं ही हैं। इसी तरह से एकमात्र द्रव धातु जिसे हम जानते हैं पारा, यह भी डी ब्लॉक तत्व ही है। इस तरह से हम देखें कि f ब्लॉक तत्व में कुछ धातुएं हैं जैसे कि यूरेनियम, थोरियम, पैलेडियम, जो कि रेडियो एक्टिव भी हैं और साथ ही साथ ये वर्तमान युग में ऊर्जा के श्रेष्ठ स्रोत के रूप में महत्वपूर्ण हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि डी ब्लॉक तथा f ब्लॉक तत्व बहुत सी बहुमूल्य तथा उपयोगी धातुओं को अपने अंदर संजोए हुए हैं। तो इस अध्याय में, इस लेसन में हम इन्हीं डी ब्लॉक तथा f ब्लॉक तत्वों के गुणों का विस्तार से अध्ययन करने वाले हैं, ताकि हम जान सकें कि इनका हमारे औद्योगिक जगत में तथा दैनिक जीवन में इतना उपयोग क्यों है। सबसे पहले जानते हैं डी ब्लॉक तत्व। हमारी आधुनिक आवर्त सारणी में एस ब्लॉक तथा पी ब्लॉक तत्वों के मध्य में आने वाले तत्वों को डी ब्लॉक तथा f ब्लॉक तत्व कहा जाता है। यदि डी ब्लॉक तत्वों की बात करें तो आप देख सकते हैं कि आवर्त सारणी के मध्य में ग्रुप थर्ड से लेकर ग्रुप ट्वेल्व तक, समूह बारह से लेकर समूह तेरह तक आने वाले तत्वों को d ब्लॉक तत्व कहा जाता है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर चार मुख्य आवर्त हैं जिसमें इन d ब्लॉक तत्वों को रखा गया है। इस तरह से हम देखें कि जो d ब्लॉक तत्व हैं उन्हें d ब्लॉक तत्व इसलिए कहा जाता है क्योंकि जब हम इन तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तो इनमें अंतिम इलेक्ट्रॉन d उपकोष d सबशेल में प्रवेश करते हैं। इस तरह से साथ ही इन तत्वों को संक्रमण तत्व भी कहा जाता है और इन तत्वों का जो सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वह होता है N minus one D one to ten तथा N S one two two. इसके बाद हम देखते हैं नीचे, यहाँ पर हम देखें नीचे जो दो श्रेणियां आपको तत्वों की दिखाई दे रही हैं इन्हें हम कहते हैं f ब्लॉक तत्व। इन्हें भी f ब्लॉक तत्व इसलिए कहा जाता है क्योंकि जब हम इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तो इनमें अंतिम इलेक्ट्रॉन f सबशेल में प्रवेश करते हैं और इन तत्वों को अंतर संक्रमण तत्व भी कहा जाता है। वो इसलिए क्योंकि आप देखेंगे कि ये जो, अ, हमारी जो d ब्लॉक तत्व हैं उसमें जो छठवां आवर्त है उसके लैंथेनम के बाद, लैंथेनम 57 के बाद आपको देख, आप देखें कि हाफनियम 72 आ जाता है। तो बीच के 14 तत्व कहाँ गए? इन्हीं 14 तत्वों को यहाँ से निकालकर नीचे अलग श्रेणी में रखा गया है क्योंकि इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भिन्न है और इस वजह से इनके गुण भी भिन्न होते हैं। इसी तरह से आप देखें जो सातवां आवर्त है वहां पर, अ, एक्टिनियम 89 के बाद सीधे रदरफोर्डियम 104, एक सौ चार, चार परमाणु क्रमांक वाला तत्व आ जाता है। तो यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि, अ, कुल 14 तत्व नहीं है और इन 14 तत्वों को अलग नीचे रख दिया गया है और इन्हें हम अलग श्रेणी में रखते हैं। तो इस तरह से हम कहते हैं कि, उम, जो f ब्लॉक तत्व हैं उनमें अंतिम इलेक्ट्रॉन, अ, f, अ, सबकोश में उपस्थित होते हैं या उसमें प्रवेश करते हैं। इसके साथ ही यहाँ पर F को सब, अ, सेल में तो प्रवेश करते हैं, लेकिन, अ, कौन से सब सेल में प्रवेश करते हैं? फोर एफ में प्रवेश करते हैं। इसलिए जो लैंथेनम के बाद के जो 14 तत्व हैं उनको एक साथ सामूहिक रूप से हम लैंथेनाइड्स कहते हैं। और इसी तरह से जो हम नीचे देख रहे हैं वहाँ पर जो, उम, दूसरी श्रेणी है वहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है वह, अ, फाइव एफ, अ, उपकोश में प्रवेश करते हैं और इस वजह से एक्टिनियम के बाद आने वाले 14 तत्वों को हम, अ, एक्टिनाइड्स कहते हैं। तो इस तरह से लेंथेनाइड जो सीरीज है वह सीरियम, अ, 58 से प्रारंभ होकर ल्यूटेटियम 71 पर समाप्त होती है तथा जो एक्टिनियम सीरीज है वह, अ, थोरियम 90 से प्रारंभ होकर, अ, ये, अ, लॉरेंशियम 103 पर जाकर, अ, स-, ए, हाँ, 103 पर जाकर समाप्त होती है। इस तरह से हम देखें जो f ब्लॉक तत्व हैं उन्हें, अ, इनका जो सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वह N minus two, F one to fourteen तथा N minus one D one to ten तथा N S one two two होता है। यहाँ पर हम के-, बता दें कि जो अंतिम इलेक्ट्रॉन है वह, अ, बाह्यतम कोश के दो भीतर वाली एन माइनस टू, अ, सबशेल में प्रवेश करता है। जैसे कि उदाहरण हम लेते हैं कि यहाँ पर हम सीरियम का उदाहरण लें, सीरियम जिसका परमाणु क्रमांक है 58। यहाँ पर हम देखें जब हम इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते हैं तो हम लिखेंगे जीनॉन जो कि अक्रिय धातु है, क्योंकि, अ, इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास परमाणु क्रमांक अधिक होने की वजह से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास काफ़ी, अ, अ, जो, अ, लिखा जाए तो काफ़ी लंबा होता है, इसलिए चूँकि, अ, यहाँ पर, अ, जीनॉन तक यानी कि three D orbital completely filled होते हैं और यह जो, अ, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वह अक्रिय गैस जीनॉन का होता है, इसलिए यहाँ पर शॉर्ट में हम जीनॉन लिख देते हैं। इसके बाद हम आगे का जो, अ, कोश है उसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को विस्तार से लिखते हैं। तो यहाँ पर हम सीरियम का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखेंगे वह जीनॉन के बाद, अ, फोर एफ, उम, यहाँ पर वन होगा, फाइव डी वन तथा सिक्स एस टू, ये इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। तो यहाँ पर हम देखें कि जब, अ, इसमें सबसे पहले सिक्स एस में दो इलेक्ट्रॉन जा चुके होते हैं, उसके बाद एक इलेक्ट्रॉन, अ, फाइव डी में जा चुका होता है और उसके बाद यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है वो फोर एफ में प्रवेश करते हैं। और इसीलिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो फोर एफ है वह बाह्यतम कोश से दो भीतर वाली कोश है। और इस तरह से यहाँ पर हम, अ, ये इसके जो नीचे वाली एक्टिनियम श्रेणी है वहाँ उसका भी उदाहरण देख सकते हैं। यहाँ पर हम थोरियम 90 लें तो यहाँ पर हम देखेंगे थोरियम 90 का जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखेंगे तो हम लिखेंगे अक्रिय, अ, अक्रिय धातु रेडॉन, इसके बाद लिखेंगे फाइव एफ थ्री, यहाँ पर फिर, अ, अ, सिक्स डी वन तथा सेवन एस टू, ये इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। तो यहाँ पर भी हम देखें जो सेवन एस टू है उसमें इलेक्ट्रॉन पहले चले जाते हैं, उसके बाद एक इलेक्ट्रॉन सिक्स डी में जाता है और उसके बाद जो इलेक्ट्रॉन एक एक करके भरने शुरू होते हैं वह फाइव एफ में भरने शुरू होते हैं। तो इस तरह से इस इन्हें इनका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वह N minus two F one to fourteen तथा d में हम देखें तो one minus N minus one D one to ten तथा एन एस जो बाह्यतम कोश है उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है N S one two two, ये इनका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। आइए अब हम जानते हैं d ब्लॉक तत्वों को संक्रमण तत्वों के बारे में। संक्रमण तत्व, जैसे कि आप जानते हैं, संक्रमण तत्वों को आवर्त सारणी में यदि हम इसकी स्थिति देखें, जैसे कि मैंने अभी बताया, इन्हें मध्य भाग में आवर्त सारणी के मध्य का अधिकांश भाग जो है वह d ब्लॉक तत्वों के द्वारा घेरा हुआ है। इन परमाणुओं में जो अंतिम इलेक्ट्रॉन होते हैं वह यानी कि जो एन माइनस वन डी ऑर्बिटलों में प्रवेश करते हैं। जो d ब्लॉक तत्व हैं उसे आप देख रहे हैं, यहाँ पर ग्रुप थ्री से लेकर ग्रुप ट्वेल्व तक ये तत्व आते हैं। यहाँ पर चार आवर्त हैं और जो अंतिम इलेक्ट्रॉन है किस d उपकोष में प्रवेश करता है, किस कोष के d उपकोष में प्रवेश करता है, इसके आधार पर इन्हें चार नाम दिए जाते हैं। जो अब यहाँ पर चौथे नंबर के आवर्त में जो तत्व हैं उन्हें हम देखें, जो कि स्कैंडियम 21 से प्रारंभ होकर जिंक 30 पर समाप्त होता है, यानी कि scandium 21, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper और जिंक। इन तत्वों का जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तो अंतिम इलेक्ट्रॉन थ्री डी ऑर्बिटलों में जाते हैं, इसलिए इस श्रेणी को थ्री डी श्रेणी भी कहा जाता है। और साथ ही साथ चूंकि ये संक्रमण तत्वों की पहली श्रेणी है, इसलिए इसे प्रथम संक्रमण श्रेणी भी कहते हैं। इसी तरह से जो पांचवें नंबर का आवर्त है उसमें जो अंतिम इलेक्ट्रॉन है वह फोर डी ऑर्बिटलों में प्रवेश करते हैं और इसीलिए इसे फोर डी श्रेणी भी कहा जाता है। और चूंकि ये संक्रमण तत्वों की दूसरी श्रेणी है इसलिए इसे द्वितीय संक्रमण श्रेणी भी कहते हैं। इसमें जो आप तत्व देख रहे हैं उसमें आते हैं yttrium, zirconium, niobium, molybdenum, technetium, ruthenium, rhodium, palladium, silver और कैडमियम।
यहाँ पर हम देख रहे हैं तो परमाणु क्रमांक 39 से लेकर 48 तक के तत्व इसमें शामिल हैं। इसके बाद हम देखें जो छठा आवर्त है, छठवें आवर्त में जो इलेक्ट्रॉन प्रवेश करते हैं वह डी उपकोष 5d उपकोष में प्रवेश करते हैं और इसीलिए इस श्रेणी को 5d श्रेणी भी कहा जाता है। और साथ ही संक्रमण तत्वों की ये तीसरी श्रेणी है, इसीलिए इसे तृतीय संक्रमण श्रेणी भी कहते हैं। इसमें आ, आप देख रहे हैं कि लैंथेनम से यह श्रेणी प्रारंभ होती है और लैंथेनम 57 के बाद इसमें हाफनियम 172 तत्व को रखा गया है। इसके बाद यहाँ पर tantalum, tungsten, rhenium, osmium, iridium, platinum, gold तथा मरकरी ये तत्व इसमें शामिल हैं। यानी कि लैंथेनम 57 के बाद 72 हाफनियम आता है और उसके बाद कंटिन्यू परमाणु क्रमांक 80, 80 तक के तत्व इसमें शामिल होते हैं। इसके बाद हम देखें जो सातवें आवर्त में जो डी ब्लॉक तत्व हैं, चूंकि इसमें अंतिम इलेक्ट्रॉन 6d ऑर्बिटलों में प्रवेश करते हैं, इसलिए इन तत्वों की श्रेणी को 6d श्रेणी कहा जाता है। 6d श्रेणी के साथ ही चूंकि ये संक्रमण तत्वों की चौथी श्रेणी है, इसलिए इस श्रेणी को चतुर्थ संक्रमण श्रेणी भी कहते हैं। और इसमें जो तत्व हैं वो आते हैं एक्टिनियम। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक्टिनियम 89, उसके बाद जो तत्व है यहाँ पर रदरफोर्डियम 104 आता है, क्योंकि हमने पहले ही बताया इनके मध्य के जो 14 तत्व हैं वो एक्टिनाइड्स के रूप में आवर्त सारणी के नीचे रखे गए हैं। इसके बाद यहाँ पर आप जो तत्व देख रहे हैं वो है डुबेनियम, फिर सिबर्जियम, इसके बाद आता है बोहरियम, इसके बाद है हैसियम 108, इसके बाद है मेटनेरियम, फिर डर्मस्टेडियम तथा उसके बाद आता है रोंजीनियम और अंत में जो कॉपरनीसियम 112, ये तत्व इसमें शामिल हैं। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो डी ब्लॉक तत्व हैं उसमें कुल चार श्रेणियां हैं और इसमें जो तत्व हैं वो इसमें रखे गए हैं। इसके बाद हमने देखा कि इसमें जो अंतिम इलेक्ट्रॉन है वह बाहरी कोश के जो इनका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो हम देखते हैं कि N minus one D one to ten N S one to two होता है, यानी कि जो इनमें अंतिम इलेक्ट्रॉन है वह बाहरी कोश के एक भीतर वाली कोश के डी ऑर्बिटलों में प्रवेश करते हैं। उदाहरण के लिए हम यहाँ पर स्कैंडियम का देख सकते हैं। स्कैंडियम जो पहला तत्व है उसमें उसका जो परमाणु क्रमांक है वह है 21।
और इस तरह से जब हम इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते हैं तो यहाँ पर हम लिखेंगे one s two, two s two, two p six. तो यहाँ पर प्रथम और द्वितीय कोश पूर्ण हो जाते हैं। इसके बाद शुरू होता है तृतीय कोश। तो तृतीय कोश में यहाँ पर three s two, three p six यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जाते हैं और उसके बाद जो थ्री डी है उसमें इलेक्ट्रॉन न जाकर बाह्यतम कोश यानी कि फोर एस में दो इलेक्ट्रॉन प्रवेश करते हैं। और इसके बाद जब फोर एस में दो इलेक्ट्रॉन चले जाते हैं, उसके बाद जो बाद वाले जो इलेक्ट्रॉन हैं वह अंदर वाले में d जो थ्री डी है उसमें प्रवेश करता है। और इस तरह से यहाँ पर हम देखें, जो चित्र में आप देख रहे हैं, जो प्रथम कोश में यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन हैं, द्वितीय कोश में कुल आठ इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं, तृतीय कोश में कुल नौ इलेक्ट्रॉन होते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो एस के दो इलेक्ट्रॉन हैं, थ्री पी के छह इलेक्ट्रॉन हैं और थ्री डी के एक इलेक्ट्रॉन है, तो कुल नौ इलेक्ट्रॉन हुए। और इस तरह से जो बाह्यतम कोश है यानी कि फोर एस कोश है वहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर जो एन माइनस वन डी जो कहा जाता है उसका मतलब ये है कि ये जो बाह्यतम कोश जिसे हम एन कोश कहेंगे उसके भीतर वाले कोश में इलेक्ट्रॉन प्रवेश करते हैं। अब हम जानते हैं संक्रमण तत्वों के बारे में। जैसे कि मैंने पहले ही कहा, डी ब्लॉक तत्वों को संक्रमण तत्व भी कहा जाता है। प्रारंभ में संक्रमण तत्व इन्हें इसलिए कहा जाता था क्योंकि इनके गुण एस ब्लॉक तत्वों तथा पी ब्लॉक तत्वों के मध्य में परिवर्ती होते हैं। जैसे कि आप देखें, एस ब्लॉक जो तत्व हैं वो प्रबल धातुएं होती हैं, है ना, और जबकि पी ब्लॉक तत्वों में हम देखें कि ये इनमें अधात्विक गुण ज़्यादा होता है और इनका जो डी ब्लॉक तत्वों के आ, की जो धात्विक प्रॉपर्टी है या धात्विक गुण है वह एस ब्लॉक और पी ब्लॉक तत्वों के मध्य में होते हैं। इसी तरह से बहुत से ऐसे गुण हैं जो इनके गुण एस ब्लॉक और पी ब्लॉक गुण के ब्लॉक तत्वों के मध्यवर्ती होते हैं। लेकिन आजकल जो आईयूपीएसी सिस्टम है उसके अनुसार संक्रमण तत्व ऐसे तत्वों को कहा जाता है जिनके परमाणु की आद्य अवस्था में, ग्राउंड स्टेट में या फिर इनकी जो सबसे सामान्य ऑक्सीकरण अवस्था होती है उसमें डी कोश, डी सबशेल अपूर्ण होते हैं। या हम कह सकते हैं कि जो संक्रमण तत्व हैं वे तत्व होते हैं जिनकी परमाणु अथवा आयन दोनों ही अवस्था में डी सबशेल अपूर्ण होते हैं, उन्हें संक्रमण तत्व कहा जाता है। जिसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं। यदि हम थ्री डी श्रेणी, जो प्रथम संक्रमण श्रेणी का उदाहरण लें, जिसमें हम देखते हैं कि यहाँ पर scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper तथा जिंक तत्व आते हैं। यहाँ पर हम देखें जब स्कैंडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम करते हैं तो इसके जो बाह्यतम कोश, इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा इसमें फोर एस में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं तथा थ्री डी में एक इलेक्ट्रॉन होता है, यानी कि इसमें जो डी सबसेल में एक इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। इसी तरह से यहाँ पर जो डी ऑर्बिटल एक है वह अपूर्ण है। इसी तरह से हम देखें टिटेनियम, इसमें जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास उसका होता है वह है three d two four s two. तो यहाँ पर हम देखें दो, यहाँ पर भी जो डी सब सेल है वह अपूर्ण है। इसी तरह से वेनेडियम में देखें, क्रोमियम में देखें तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि डी सब सेल अपूर्ण होता है। इसी तरह से मैग्नीज में देखें तो मैग्नीज में भी हम मैग्नीज 25, इसके बाद आयरन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप देख सकते हैं यह 26, यहाँ पर भी हमें अपूर्ण डी ऑर्बिटल दिखाई दे रहा है। इसके बाद कोबाल्ट और निकल में भी हम देखें तो यहाँ पर हमें अपूर्ण डी ऑर्बिटल दिखाई दे रहे हैं। निकल में हम देख रहे हैं कि दो जो ऑर्बिटल हैं वह अपूर्ण है, जिनमें कि एक एक इलेक्ट्रॉन है। इसके बाद हम देखें कॉपर। कॉपर में हम देखते हैं कि जो यहाँ पर जो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दिखाई दे रहा है वह है four s one three d ten. तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो डी ऑर्बिटल है पूरी तरह से भरा हुआ है। तो इस तरह से हम कहेंगे कि चूंकि यहाँ पर कॉपर में का परमाणु इसकी जो मूल अवस्था में है वह डी ऑर्बिटल पूरी तरह से भरा हुआ है, इसलिए इसे संक्रमण तत्व नहीं होना चाहिए। लेकिन ये इसकी मूल अवस्था है। लेकिन जब हम इसकी ऑक्सीकरण अवस्था को देखें, जो कि टू प्लस ऑक्सीकरण, हम जानते हैं कॉपर टू प्लस ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करता है, और जब यह टू प्लस ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करेगा तो आप देख सकते हैं इसमें से दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेंगे, उसमें से एक इलेक्ट्रॉन फोर एस में से बाहर जाएगा और जो दूसरा इलेक्ट्रॉन है वह डी में से एक बाहर जाएगा। और इस तरह से इसकी जो ऑक्सीकरण कृत अवस्था होगी, यानी कि कॉपर टू प्लस अवस्था में इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा उसमें हम देखेंगे कि यहाँ पर डी नाइन कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा और इस स्थिति में यहाँ पर एक जो डी ऑर्बिटल होगा वो अपूर्ण होगा। तो इसलिए कॉपर में मूल अवस्था में भले ही डी ऑर्बिटल पूर्ण हो, लेकिन इसकी ऑक्सीकृत अवस्था में डी ऑर्बिटल अपूर्ण होते हैं, इसलिए कॉपर को संक्रमण तत्व कहा जाएगा। इसके बाद हम देखें इसी सीरीज का जो अंतिम सदस्य है जिंक, जिसका परमाणु क्रमांक होता है 30, और आप देख सकते हैं इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है three d ten four s two.
यहाँ पर हम देखें कि इसकी भी आ, मूल अवस्था में इसके सभी d कोश पूरी तरह से भरे हुए हैं। अब हम देखते हैं इसकी ऑक्सीकृत अवस्था। हम जानते हैं कि जिंक की जो सामान्य ऑक्सीकृत अवस्था है वह है Zn two plus, यानी कि Zn two plus बनाने के लिए इसे दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकालने होंगे और हम जानते हैं इसके बाह्यतम कोश फोर एस में दो इलेक्ट्रॉन है, तो यह अपने दो इलेक्ट्रॉन को बाहर कर देगा। तो इस तरह से इसकी ऑक्सीकृत अवस्था में भी हम देखें कि अब भी इसके d जो उपकोश है वो पूरी तरह से भरे हुए हैं। तो जिंक में ना तो इसकी मूल अवस्था में और ना ही इसकी ऑक्सीकृत अवस्था में d उपकोश अपूर्ण होते हैं, इसीलिए जो जिंक धातु है उसे संक्रमण तत्व नहीं माना जाता है। इसी तरह से हम देखें कि जो संक्रमण विभिन्न चारों संक्रमण श्रेणियां हैं वहां पर जिंक 30 के बाद हम देखें कैडमियम 48, यहाँ पर देखें इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वह भी krypton four d ten five s two है। इसी तरह से हम देखें मरकरी जो अंतिम सदस्य है वह है मरकरी 80, इसका भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम देखें तो यहाँ पर आएगा जीनॉन के बाद five d ten six s two, तो यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि इसके d उपकोश पूरी तरह से भरे हुए हैं। इसी तरह से जो चतुर्थ संक्रमण श्रेणी है उसमें अंतिम तत्व है कॉपरनिसियम 112। इसका जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखते हैं तो यहाँ पर हम देखेंगे रेडॉन के बाद six d ten seven s two electronic विन्यास होता है। तो इसमें भी हम देखें कि इनकी जब ऑक्सीकृत अवस्था देखें या मूल अवस्था देखें तो दोनों ही स्थितियों में इनमें d सबसेल, d उपकोश पूरी तरह से भरे हुए होते हैं। इसीलिए हम देखें कि जो संक्रमण श्रेणी के अंतिम बारहवें वर्ग के तत्व हैं यानी कि जिंक, कैडमियम, मरकरी तथा कॉपरनिसियम, इन्हें हम संक्रमण तत्व नहीं मानते हैं। लेकिन चूंकि ये संक्रमण तत्व या श्रेणियों के संक्रमण श्रेणियों के अंतिम सदस्य हैं, इसलिए इनका अध्ययन संक्रमण तत्वों के साथ ही किया जाता है। आइए अब हम जानते हैं d ब्लॉक तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में। जैसे कि हमने कहा d ब्लॉक तत्वों का जो सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वह होता है n minus one d one to ten N S one two two. यहाँ पर जो n minus one है यह आंतरिक d कक्षकों को इंगित करता है और इसी तरह से जो आंतरिक d कक्षक है उसमें एक से लेकर 10 तक इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं तथा जो बाह्यतम एन एस शेल है उसमें एक या दो इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि जब हम इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तो हम पाते हैं कि चूंकि n minus one d subshell तथा बाह्यतम कोश जो एन एस सबशेल, इनकी ऊर्जा में बहुत कम अंतर पाया जाता है और इसी वजह से यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के सामान्य नियम यानी कि जो ऑफवा नियम का हम पालन करते हुए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं उसके से कुछ अपवाद देखने को मिलते हैं यहाँ पर। और दूसरी बात एक और होती है, क्योंकि यदि इनका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जिसमें कि पूर्ण पूरित अथवा अर्धपूरित सबशेल होती है तो वहाँ पर तत्व का स्थायित्व ज़्यादा हो जाता है। यह भी कारण होता है कि इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में अपवाद देखने को मिलते हैं। N माइनस डी ऑर्बिटल तथा एन एस ऑर्बिटल की ऊर्जाओं में बहुत कम अंतर होने की वजह से एन एस ऑर्बिटल यानी कि बाह्यतम कोश से जो इलेक्ट्रॉन है वह निकलकर कूदकर अंदर वाले ऑर्बिटल कोश के ऑर्बिटलों में प्रवेश कर जाते हैं और इसीलिए इनके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में अपवाद देखने को मिलते हैं। ये कहाँ-कहाँ पर देखने को मिलते हैं, इसे हम उदाहरण के द्वारा समझते हैं। यहाँ पर हम थ्री डी श्रेणी के मूल अवस्था में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को देखते हैं। थ्री डी श्रेणी में सबसे पहला जो तत्व है वह है स्कैंडियम 21 और स्कैंडियम 21 का जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे आफवा रूल के अनुसार, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये आफवा रूल को का जो ऊर्जा ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रम ऑर्बिटलों के दिए गए हैं उसके अनुसार जब हम इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा इस तरह से one s two, two s two, two p six. इसके बाद जो इलेक्ट्रॉन जाएंगे वह तीसरे कोश में जाएंगे three s two, three p six. अब यहाँ पर आप देखिए जो अफवा रूल कहता है कि जो इलेक्ट्रॉन है वह थ्री पी के बाद थ्री डी में ना जाकर फोर एस में जाएंगे। तो इस तरह से जो इलेक्ट्रॉन भरने का क्रम होगा वो पहले फोर एस में एक इलेक्ट्रॉन जाएगा, फिर दूसरा इलेक्ट्रॉन फोर एस में जाएगा और उसके बाद फोर एस जो ऑर्बिटल है वह भर जाए, उसके बाद फिर हम पीछे आकर अंदर वाले कोश के डी ऑर्बिटलों में इलेक्ट्रॉन डालना शुरू करेंगे। तो अब यहाँ पर 20 इलेक्ट्रॉन हमने का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कर दिया है, जो अंतिम इलेक्ट्रॉन होगा वह यहाँ पर थ्री डी में जाएगा। तो इस तरह से जो स्कैंडियम, लेकिन यहाँ पर हम फोर एस को भरेंगे पहले, लेकिन लिखते समय हम थ्री डी को ही पहले लिखेंगे। लिखते समय हमें फोर एस को पहले नहीं लिखना है, क्योंकि फोर एस जो एक कक्ष है और कक्ष को हम की जो स्थिति होती है वह थ्री डी के बाद ही फोर डी कक्ष की स्थिति आएगी, इसलिए फोर डी कक्ष को हम पहले नहीं लिख सकते।
तो इस तरह से स्कैंडियम का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा वह होगा one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, three d one, four s two. इसके बाद हम देखते हैं सामान्य विन्यास यहाँ पर टिटेनियम का होगा। टिटेनियम में यही विन्यास होगा, केवल जो डी सबशेल है उसमें दो इलेक्ट्रॉन प्रवेश करेंगे। इसके बाद वेनेडियम में डी सबशेल में हम देखें तीन इलेक्ट्रॉन जाएंगे। इसके बाद आता है क्रोमियम, जिसका परमाणु क्रमांक होता है 24। यहाँ पर हम जब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो हम यहाँ पर फोर एस में दो इलेक्ट्रॉन डालने के बाद हमारे पास चार इलेक्ट्रॉन बचते हैं, जिसे हम एक एक करके डी उपकोष के ऑर्बिटलों में डालते हैं। लेकिन यहाँ पर अपवाद देखने को मिलता है। यहाँ पर हम देखें कि जो चार इलेक्ट्रॉन हैं वह फोर डी में जाने के बाद जो स्थिति मिल रही है, यानी कि three d four four s two, इस स्थिति में यदि एक बदलाव कर दिया जाए, यानी कि फोर एस में से एक इलेक्ट्रॉन जंप करके थ्री डी में आ जाता है, तो यहाँ पर आप देखें कि जो डी उपकोष है वह अर्धपूर्ण हो गया है। प्रत्येक पांचों ऑर्बिटलों में एक एक इलेक्ट्रॉन है और हम जानते हैं कि किसी भी उपकोष में जो पूर्ण पूरित ऑर्बिटल हो या फिर अर्धपूर्ण ऑर्बिटल की जो अवस्था होती है वह सबसे स्थायी होती है और हर तत्व स्थायित्व प्राप्त करना चाहता है। इसलिए यहाँ पर जब क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा तो यहाँ पर हमें अपवाद देखने को मिलता है। तो यहाँ पर हमें ध्यान देना है कि जब हम क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम ऑफबाउ रूल के अनुसार न लिखते हुए इसे अलग लिखते हैं और यहाँ पर क्रोमियम 24 का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो होगा बाह्यतम कोश का वो हो जाता है three d five four s one. इसके बाद हम चलते हैं आगे मैग्नीज 25 में। यहाँ पर हम देखते हैं कि 4s में दो इलेक्ट्रॉन जाते हैं तथा थ्री डी में पांच इलेक्ट्रॉन जाते हैं और यहाँ पर हम देखें कि पांचों डी ऑर्बिटलों में एक एक इलेक्ट्रॉन है। अब इसके बाद आयरन 26, यहाँ पर जो डी उपकोश है उसमें के ऑर्बिटलों में इलेक्ट्रॉनों की पेयरिंग शुरू होती है। तो यहाँ पर जो डी उपकोश का पहला जो ऑर्बिटल है उसमें दो इलेक्ट्रॉन जाएंगे। इसके बाद आता है कोबाल्ट 27, इसमें हम देख रहे हैं कि फिर से पेयरिंग होगी। यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा वो three d seven four s two होगा। इसके बाद निकल का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा वो three d eight four s two होगा।
इसके बाद हम आते हैं कॉपर 29 में। कॉपर 29 में जब हम सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते हैं तो यह होता है three d nine four s two. यह है ऑफवा रूल के अनुसार इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। लेकिन यहाँ पर भी हम देखें कि जो एक तो थ्री डी ऑर्बिटल तथा फोर एस ऑर्बिटलों की ऊर्जा में अंतर कम होने की वजह से यहाँ पर फोर एस में से एक इलेक्ट्रॉन निकलकर थ्री डी में आ जाता है और इस स्थिति में आप देखेंगे कि थ्री डी उपकोष जो है वह पूरी तरह से भर जाता है, पूर्ण पूरित अवस्था प्राप्त हो जाती है और जो कि अधिक स्थायी अवस्था है। इसलिए यहाँ पर पुनः अपवाद हमें देखने को मिलेंगे और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो कॉपर का वास्तविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वह three d nine four s two ना होकर three d ten four s one होता है। इसके बाद जिंक का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सामान्य होता है जिसमें कि डी कोश पूरी तरह से भरे होते हैं, यानी कि इसमें थ्री डी टेन तथा फोर एस टू इलेक्ट्रॉनिक विन्यास मिलता है। तो इस तरह से हम देखें कि थ्री डी जो कोश है यानी कि एन माइनस वन डी उपकोश तथा एन एस उपकोश के ऊर्जा में कम अंतर होने की वजह से और दूसरा अधिक स्थायी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास प्राप्त करने की वजह से यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में कुछ अपवाद देखने को मिलते हैं।